आप सभी को धम्म चक्रव प्रवर्तन दिवस और अशाड़ पुर्णिमा की बहुत बहुत सुपकामनाएं। आज हम गुरु पुर्णिमा भी मनाते हैं और आज के ही दिन भगवान बुद्ध ने बुद्धत्व की प्राप्ती के बाद अपना पहला ज्ञान सौंसार को दिया था। हमारी यहां कहा गया है जहां ज्ञान है वही पुर्णिमा है और जब उपदेश करने वाले स्वयम बुद्ध हो तो स्वाभाविक है कि ज्ञान संस्कार के कल्यान का परियाय बन जाता है। त्याग और तितिक्षा से तपे बुद्ध जब बोलते हैं तो केवल शब्द ही नहीं निकलते बलकि धम्चक्र का प्रवर्तन होता है। इसलिए तब उन्होंने केवल पांच सिश्यों को उपदेश दिया था। लेकिन आज पूरी दुनिया में उन शब्दों के अन्याई हैं बुद्ध में आस्था रखने वाले लोग हैं। साथियों सारनात में बगवान बुद्ध ने पूरे जीवन का पूरे ज्यान का सुत्र हमें बताया था। उन्होंने दुख के बारे में बताया, दुख के कारण के बारे में बताया, ये आश्वासन दिया कि दुखों से जीता जा सकता है। और इस जीत का रास्ता भी बताया, भगवान बुद्ध ने हमें जीवन के लिए अस्टांग सुत्र, आठ मंत्र दिये। समादिठी, सम्मा संकल्पो, सम्मा वाचा, सम्मा कंमंतो, सम्मा आजिवो, सम्मा वायामो, सम्मा सती और सम्मा समाधी। यानि की सम्यक द्रश्टी, सम्यक संकल्प, सम्यक वानी, सम्यक कर्म, सम्यक आजिविका, सम्यक प्रयास, सम्यक मन, सम्यक समाधी यानि मन की एकागरता। मन, वानी और संकल्प में हमारे कर्मों और प्रयासों में अगर ये संतुलन है तो हम दूखों से निकल कर प्रगती और सुख को हांसिल कर सकते हैं यही संतुलन हमें अच्छे समय में हमें लोक कल्याण की प्रेडा देता है और मुश्किल में धायरिय रखने की ताकत देता है साथियों आज कोरोना महामारी के रूप में मानवता के सामने वैसा ही संकट है जब भगवान बुद्ध हमारे लिए और भी प्रासंगिक हो जाते हैं बुद्ध के मार्ग पर चलकर ही बड़ी से बड़ी चुनोती का सामना हम कैसे कर सकते हैं भारत ने ये करके दिखाया है बुद्ध के सम्यक विचार को लेकर आज दुनिया के देश भी एक दुसरे का हाथ थाम रहे हैं एक दुसरे की ताकत बन रहे हैं इस दिशा में इंट्रनेश्टनल बुद्धिस कन्फेडरेशन का केर विद प्रेयर इनिशेटिव ये भी बहुत प्रसंशनिया है साथियों दम्मपद कहता है नहीं वेरेन वेरानी संपन्तिध कुदाचनम अवेरेन चसंपति एस धम्मो सनंततों अर्थात वेर से वेर शान्त नहीं होता बलकि वेर अवेर से बड़े मन से प्रेम से शान्त होता है त्रासदी के समय में दुनिया ने प्रेम की सवहार की इस शक्ति को महसूस किया है बुद्ध का ये ज्ञान मानवता का ये अनुभव जैसे जैसे सम्रुद्ध होगा विश्व सफलता और सम्रुद्धी की नई उचाईयों को छूएगा इसी कामना के साथ एक बार फिल आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई आप स्वस्त रहें और मानवता की सेवा करते रहें धन्यवाद